नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश करंट अफेयर को हम लोग कवर कर रहे हैं जनवरी से लेकर के जुलाई तक का। तो इस करंट अफेयर का ये पार्ट टू है, है ना, ये दूसरा पार्ट है और करंट अफेयर का शायद आज आखिरी पार्ट हो। पार्ट वन आपने अगर नहीं देखा है उसको जाइए फटाफट से देखिए पहले, ठीक है। पार्ट वन में बहुत सारी इंफॉर्मेशन दी गई है, तो पार्ट वन देख लीजिए, उसके बाद ये पार्ट टू आप देखिएगा, इसमें और भी आगे के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस पर हम लोग कवर करने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं। यकीन मानिए आगे आने वाले जो भी एग्जाम्स हैं उन सब के लिए ये इंपॉर्टेंट है, चाहे आप UPP की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे हो, सभी एग्जाम के लिए ये UP Special Current Affairs बहुत ही डिटेल के साथ बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, ठीक है ना। UPP वाले ये ना समझें कि हमारा लेवल जो है वो बहुत ईजी लेवल का पूछा जाएगा, साठ लाख बच्चों में से छांटना है आपको तो लेवल हार्ड रखा जाएगा, ठीक है। और यूपीपीसीएस वालों के लिए तो है ही, बाकी RO ARO वगैरह सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो बहुत ही ध्यान से शुरू कर दीजिए। उत्तर प्रदेश करंट अफेयर दो पार्ट में आपका पूरा कवर कराया जा रहा है। इसके बाद अगर आप लोग का रिस्पांस अच्छा रहा, आप लोगों ने और डिमांड की, तो स्टैटिक gk भी मैं UP Special का कवर करा दूंगा, यूपी gk जिसे कहते हैं, ठीक है जी। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास में सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक से हम लोग शुरुआत करेंगे। आप देखे होंगे अभी रिसेंटली एक चर्चे में एक शब्द आया है एस सी आर। एस सी आर यानी कि स्टेट कैपिटल रीजन, ठीक है ना। स्टेट कैपिटल रीजन ये क्या है भाई, इसको समझते हैं, उसके बाद शुरुआत करेंगे, ठीक है। इसको चाहे क्वेश्चन के रूप में आप समझ लो, चाहे वैसे ही समझ लो। एससीआर पर पहले हम लोग चर्चा करेंगे, फिर क्वेश्चन आंसर के सिस्टम में होगा। देखो बाकी के जो क्वेश्चन है सब क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में है, है ना। सिर्फ यही वाला पहला क्वेश्चन जो है इसको डिटेल में आपको समझाना है, इसलिए मैंने इसको ऐसे स्पेशल तौर पर ले लिया है। चलो एससीआर, एससीआर जो है यूपी सरकार ने अभी घोषणा की है कि हम भैया एससीआर पर काम करेंगे। एससीआर है क्या? तो देखो एससीआर का मतलब state capital region. State capital region यानी राजकीय राजधानी क्षेत्र। हिंदी में भी या, याद रख लो क्योंकि ये पूछा जाएगा। State capital region, state capital region, ठीक है, राजकीय राजधानी क्षेत्र। आपने नेशनल कैपिटल रीजन या एनसीआर सुना होगा, दिल्ली एनसीआर सुना है ना। तो दिल्ली एनसीआर में क्या है कि दिल्ली के आसपास के जो जिले हैं उसमें से राजस्थान के, हरियाणा के, उत्तर प्रदेश के, इन जिलों को मिला करके स्टेट कैपिटल रीजन बनाया गया, सॉरी नेशनल कैपिटल रीजन बनाया गया है दिल्ली का। मतलब दिल्ली में अब चूंकि भाई सब चीज का हेडक्वार्टर भी दिल्ली में करना है, हर एक चीज राजधानी है तो उसमें हर एक चीज का हेडक्वार्टर हो, हर चीज का बड़ी बड़ी सुविधाएं हो, संसद भवन भी है, राष्ट्रपति भवन है, सभी मंत्रियों का आवास भी है, मतलब बहुत सारी चीजें तो लानी ही है।
तो ऐसे में दिल्ली को, दिल्ली में सब आना भी चाहते हैं, तो दिल्ली को डेवलप इतना कैसे कर सकेंगे, मतलब उसमें क्षेत्र तो लिमिटेड ही है। तो ऐसे में कुछ एक सिस्टम लाया गया कि चलो ऐसा करते हैं कि आसपास के कुछ जिलों को इसमें लेकर मिला करके एक नेशनल कैपिटल रीजन बनाते हैं, जिससे क्या करेंगे कि अगर जो लोग को रहना होगा, यहाँ पर आना चाहते हैं या कोई हेडक्वार्टर या कोई फैक्ट्री वगैरह इंडस्ट्री वगैरह लगानी है, तो ऐसा करते हैं कि आसपास के भी उनको अपॉर्चुनिटी ऐसे देंगे कि भाई यहाँ पर भी उतना ही डेवलपमेंट है, आप आओ और यहाँ से काम करो, आप दिल्ली में ही आ, माने जाओगे, दिल्ली एनसीआर में माने जाओगे, ठीक है। इससे क्या हुआ, इससे लोग दिल्ली की तरफ और आकर्षित हुए, दिल्ली एनसीआर बोल करके। तो जब भी कोई बजट लाया जाता है, जब भी कोई कोई विकास की बात की जाती है, तो दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में की जाती है, जिससे दिल्ली एनसीआर क्षेत्र का भी विस्तार हो, विकास हो, ठीक है ना। ऐसे ही उत्तर प्रदेश में सब लखनऊ आना चाहते हैं, सबको अपना हेडक्वार्टर भी करना है, हम लोग भी इलाहाबाद से छोड़कर लखनऊ आ गए, है ना। तो सबको अपना हेडक्वार्टर भी यहीं करना है, सबको फैक्ट्री भी लगानी है, सबको अपने ऑफिसेस खोलने हैं। और उसके बाद फिर क्योंकि भाई राजधानी है तो राजधानी का भौकाल अलग है। तो ऐसे में उत्तर प्रदेश सरकार ने क्या किया कि चलो ठीक है, उत्तर प्रदेश का लखनऊ तो हम लोग डेवलप कर ही रहे हैं, साथ ही साथ हम लोग आसपास के सात जिलों को, आसपास के ध्यान रखिएगा, आसपास के पास के सात जिलों को, उत्तर प्रदेश के आसपास के सात जिलों, कौन से आसपास, लखनऊ के आसपास के सात जिलों को आगे साथ ही साथ में डेवलप किया जाएगा, जिससे ये जो रीजन है, ये जो क्षेत्र है, ये हो जाएगा स्टेट कैपिटल रीजन। तो जब भी कोई विकास की बात आएगी, कोई विकास का मॉडल आएगा लखनऊ से रिलेटेड, तो लखनऊ एससीआर का डेवलपमेंट किया जाएगा, जिससे लोग यहाँ पर भी रहने वाले व्यक्ति जो है अपने आप को लखनऊ एनसीआर, लखनऊ एससीआर का सॉरी अपना आ, मान सके अपने आप को, और वहां से ये अपना काम कर सके, ठीक है जी। तो अब ये हुआ जिससे उसकी दूरी भी नहीं पड़ती है कैपिटल की बहुत ज्यादा। तो अब देखो लखनऊ के आसपास के कौन से वो सात जिले हैं, ये आपको याद रखना है। आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा, निम्न में से कौन सा जिला लखनऊ एससीआर का क्षेत्र का के अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है। पहला क्वेश्चन और सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा बार अगर पूछा जाएगा तो ऐसे ही क्वेश्चन बनेगा। आने वाले जितने भी साल ले लो, दस बीस पचास साल, सब जगह अब ये क्वेश्चन बनने वाला है। और शुरुआत तो अभी से हो रही क्योंकि 2024 में इसकी घोषणा हुई है। तो आने वाले सभी सालों में आपको इसको स्टैटिक के रूप में पढ़ना पड़ेगा, हालांकि अभी तो ये करंट अफेयर है। तो लखनऊ के आसपास के वो सात जिले कौन कौन से हैं भाई? सीतापुर, बाराबंकी, रायबरेली, कानपुर नगर, कानपुर देहात, उन्नाव और लखनऊ तो है ही राजधानी, ठीक है। तो सीतापुर, बाराबंकी, रायबरेली, कानपुर नगर, कानपुर देहात और उन्नाव, याद रहेगा, एक दो तीन चार पांच छह और लखनऊ को लेकर सात हो गया। तो ये सात जिलों का किया जाएगा, आ, कहेंगे डेवलपमेंट किया जाएगा। ये सात जिले उत्तर प्रदेश की मैप में यहाँ पर क्लियर दिख रहा है कि नहीं? हाँ दिख रहा है। तो यहाँ पर ये सात जिले आपके पड़ रहे हैं, ठीक है। बात समझ में आई, एससीआर समझ में आ गया पूरा अच्छे से। तो अभी इसका मॉडल प्रस्तुत किया है किसने? योगी आदित्यनाथ जी ने। इसके तहत 50 सालों का विजन आगे का रखा गया है, आगे 50 सालों का सालों का डेवलपमेंट प्रोग्राम, डेवलपमेंट प्रोग्राम रखा गया है, ठीक है। अब ये तो एक डिटेल थ्योरी रही, डिटेल बात रही। अब हम लोग क्वेश्चन आंसर पर आते हैं और बाकी के क्वेश्चन आंसर देखते हैं करंट अफेयर के, ठीक है ना। ये एससीआर समझ में आ गया ना, ये ध्यान रखिएगा, यहीं से क्वेश्चन बनेगा। अगला क्वेश्चन है, 20 क्वेश्चन हम लोगों ने कल करंट कवर कर लिया था। देखिए हमारा 20 मतलब हुआ 60, ठीक है। एक क्वेश्चन में 2 से 3 क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं, तो आप कल की वीडियो देखोगे पिछला पार्ट इसका, तो आपको उसमें बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे यूपी से। आज भी हम लोग आगे के क्वेश्चन देखेंगे, उसमें आपको बहुत सारी जानकारियां मिलने वाली हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में साइबर क्राइम सबसे अधिक हो रहे हैं? तो सबसे ज्यादा साइबर क्राइम कहाँ हो रहे हैं भाई? जहां सबसे ज्यादा लोग हैं। कहां पर सबसे ज्यादा लोग हैं? उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा लोग हैं। उत्तर प्रदेश में साइबर क्राइम में सबसे ज्यादा है। उत्तर प्रदेश कैंसर के मामलों में भी ज्यादा है, हिंदी में लिख दो, उत्तर प्रदेश कैंसर के मामलों में भी, कैंसर के मामलों में सबसे ज्यादा मामलों में, और कैंसर से मृत्यु के मामले में भी, कैंसर से मृत्यु के मामले में दोनों में है क्या भैया नंबर 1 उत्तर प्रदेश, ठीक है। ये बात ध्यान रखना, उत्तर प्रदेश उम्मीदों का प्रदेश, ये ये दोनों ही मामलों में टॉप पर है, कैंसर के मामलों में भी और कैंसर से मृत्यु के मामले में, और यहाँ साइबर क्राइम के मामले में भी सबसे ज्यादा है। साइबर क्राइम मतलब जो साइबर से रिलेटेड जो चोरी ठगी फ्रॉड होते हैं वो सभी साइबर क्राइम के तहत आते हैं। साइबर मतलब इंटरनेट, मोबाइल, इन सबसे वगैरह। हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में पहला कछुआ संरक्षण रिजर्व स्थापित किया जाएगा? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रहे उत्तर प्रदेश का ये पहला है, ठीक है, उत्तर प्रदेश का पहला है, मैं लिख दे रहा हूं, ये उत्तर प्रदेश का पहला है, पहला है, ठीक है ना। और अगर आपसे भारत का पहला पूछा जाए तो आप क्या बताओगे? भारत का अगर पहला पूछा जाए, भारत का पहला पूछा जाए तो आप बता देना दोस्त, भारत का पहला भागलपुर में है। भागलपुर कहाँ है? भागलपुर बिहार में, भागलपुर बिहार में भारत का पहला कछुआ संरक्षण केंद्र स्थापित है, ठीक है, संरक्षण और पुनर्वास केंद्र। उत्तर प्रदेश का पहला कहाँ पर है? गोंडा में। कहाँ पर? गोंडा में। गोंडा एक जिला है, ठीक है ना, फैजाबाद के पास है गोंडा बस्ती बहराइच। तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश का पहला जिला जो है कछुआ संरक्षण रिजर्व यहाँ पर स्थापित किया जा रहा है। चलिए, किस राज्य ने युवा उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए एम युवा योजना शुरू की? तो एम युवा योजना शुरू की है दोस्तों उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने। यूपी gk का करंट अफेयर पढ़ रहे हो, उत्तर प्रदेश ने एम युवा योजना शुरू की है। इसके तहत युवा उद्यमियों को दिया जाएगा, युवा उद्यमियों को दिया जाएगा ब्याज पर ऋण, ठीक है, उद्यमियों को, को मिलेगा ऋण, ऋण यानी कि लोन मिलेगा, ठीक है। युवा उद्यमी जो होंगे उनको लोन मिलेगा। इसके लिए बजट कितना रखा गया है? इसके लिए बजट रखा गया है एक हजार करोड़ का, एक हजार करोड़ का बजट अलॉट किया गया है एम युवा योजना के तहत उत्तर प्रदेश में। अगला, आयुष्मान भारत पीएमजेवाई के तहत पांच करोड़ आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला पहला राज्य कौन है? तो देखिए पांच करोड़ आयुष्मान कार्ड जारी कर दिए हैं उत्तर प्रदेश सरकार ने और ये अपने आप में एक रिकॉर्ड है, ठीक है ना। आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि बताइए निम्न में से कौन सा राज्य आयुष्मान भारत योजना के तहत पीएमजेएवाई योजना जिसे कहते हैं, इसके तहत सबसे ज्यादा आयुष्मान भारत कार्ड जारी किया है, तो वो राज्य है उत्तर प्रदेश। तो पांच करोड़ संख्या भी पूछा जा सकता है, सबसे सर्वाधिक भी पूछा जा सकता है, तो उत्तर प्रदेश ही लगाइएगा। एक एक करके आते हैं। आयुष्मान भारत पीएमजेएवाई योजना यानी प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, ये है क्या? बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देखिएगा। प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री मंत्री जन आरोग्य योजना, जन आरोग्य योजना कभी-कभी फुल फॉर्म पूछ लेता है, ठीक है ना। तो फुल फॉर्म वाला क्वेश्चन कैसे बनेगा? बनेगा आपसे पीएमजेएवाई योजना में ए का क्या अर्थ है? ऑप्शन में आयुष्मान, आरोग्य, अयोग्य, असमर्थ, ठीक है। तो बस कोई जरूरी नहीं फुल फॉर्म में पूरा पूरा फॉर्म पूछे, पूछ लेगा ए का क्या अर्थ है केवल, या फिर पूछ लेगा जे का क्या अर्थ है, जन, ज, जन कल्याण, जन भागीदारी या जनता, कुछ भी ऑप्शन दे देगा। तो ध्यान रखना आरोग्य योजना है। और इसकी शुरुआत कब हुई थी दोस्त? तो शुरुआत हुई थी, शुरुआत हुई थी तेईस सितंबर को, तेईस सितंबर दो हज़ार अठारह को पीएम मोदी ने किया था, पीएम मोदी ने किया था उद्घाटन। कहां से पूछा जाएगा तो कहां से आप बताओगे? रांची से। कहां से? रांची से। रांची कहां है? झारखंड में, ठीक है, झारखंड में, ठीक है। तो झारखंड में दो हज़ार अठारह में रांची में तेईस सितंबर के दिन से शुरू हुई आयुष्मान भारत जन आरोग्य योजना, जिसे आयुष्मान भारत योजना के नाम से भी शॉर्ट फॉर्म में जाना जाता है, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के नाम से जाना जाता है। दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है, world largest health insurance scheme है ये, वर्ल्ड लार्जेस्ट या कहें बिगेस्ट कहें ज्यादा सही होगा, लार्जेस्ट मतलब वो वाला लंबा हो गया, world biggest biggest health insurance scheme है ये, हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है ये, योजना है ये, दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना है। स्वास्थ्य बीमा का मतलब क्या? स्वास्थ्य के लिए बीमा, बीमा मतलब कि इंश्योरेंस, यानी कि कितना इंश्योरेंस की धनराशि? पांच लाख तक, पांच लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज प्रति वर्ष, ठीक है, तो पांच लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज कराया जाता है प्रतिवर्ष। किसको? जिसके पास हो आयुष्मान कार्ड, जिसके पास हो आयुष्मान कार्ड। तो ऐसे अब उत्तर प्रदेश में कितने व्यक्ति हो गए हैं? पांच करोड़ से ज्यादा। समझ में आई बात? कहीं पर कोई भी डाउट हो पूछिए। अगला, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी को मंजूरी दी है? ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी, इसको मंजूरी दी गई। ये क्वेश्चन रिपीटेड लग रहा है मुझे, फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट पार्ट में भी मैं कवर कराया था इसको। चलिए, ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी मतलब कि हम लोग हाइड्रोजन ईंधन का यूज करेंगे आगे आने वाले टाइम पर। हो सकता है हाइड्रोजन बसेस लाई जाएं, हो सकता है हाइड्रोजन से रिलेटेड और कोई चीज़ें यूज की जाएं। तो ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी के तहत हम लोग ग्रीन एनर्जी को बढ़ावा दे रहे हैं। तो कौन लोग दे रहे हैं? उत्तर प्रदेश के लोग दे रहे हैं। ये लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है। ध्यान रहे, लागू करने वाला, लागू करने वाला फर्स्ट स्टेट है यूपी। ठीक है, घोषणा अगर पूछा जाए कि यूपी के अलावा कौन और घोषित कर चुका है, तो गुजरात ने भी घोषणा कर दी है कि हम भी ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी लाएंगे, लेकिन उत्तर प्रदेश निकला उससे भी आगे, इन्होंने लागू भी कर दिया। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला उत्तर प्रदेश। अच्छा, एक चीज और साइंस का क्वेश्चन ले लो, रेलवे के एग्जाम भी दे रहे हो सब लोग साथ में। हाइड्रोजन को फ्यूचर फ्यूल कहते हैं, ध्यान रहे, हाइड्रोजन यानी एच टू को क्या कहते हैं? फ्यूचर फ्यूल, फ्यूचर फ्यूल कहते हैं, भविष्य का ईंधन कहते हैं, भविष्य का ईंधन, भविष्य का ईंधन कहते हैं। क्यों कहते हैं जी? क्योंकि ये जीरो कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन करता है, कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन नहीं करता है। और आगे हम लोग इसी पर तो काम कर रहे हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन ना हो, है ना। चलिए आगे, हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने कितने रेलवे स्टेशनों के नाम को बदलने की घोषणा की है? तो देखो यूपी सरकार जो है, वैसे तो रेलवे स्टेशन का नाम, ये ये क्वेश्चन थोड़ा सा अटपटा सा लग रहा होगा आपको, गलत भी है एक प्रकार से अगर देखा जाए टेक्निकली। उत्तर प्रदेश सरकार स्टेशन का नाम नहीं बदल सकती है, है ना, उसको केंद्र से मंजूरी लेनी पड़ेगी। लेकिन डबल इंजन है, दोनों यहीं का है, मतलब बीजेपी का ही है, तो इसलिए यहाँ पर क्वेश्चन ऐसा हो सकता है। चलो फिलहाल क्यों नहीं बदल सकती? क्योंकि रेलवे मंत्रालय की बात है और रेलवे मंत्रालय केंद्र सरकार के अधीन आता है। अब आठ जो बदले गए हैं ये एक ही जिले से बदले गए हैं, इसलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है क्वेश्चन, मतलब नाम नहीं पूछा जाएगा आपसे। आठ, आठ स्टेशन बदले जाएंगे, बहुत छोटे छोटे स्टेशन, कोई बड़ा नहीं है स्टेशन, इसलिए, इसलिए अमेठी के, इसलिए जो है इसको बहुत ज़्यादा आपको ध्यान से याद करने की भी ज़रूरत उतना नहीं है। मैं आपको पीडीएफ में प्रोवाइड कर दूंगा नेम लिस्ट भी। आज स्टेशन जो है ये चेंज किए जाएंगे, अमेठी जिले के हैं आठों के आठों स्टेशन, बहुत छोटे छोटे हैं, हाल्ट है, कहीं कहीं पर स्टॉपेज है, मतलब कोई बड़ी एक्सप्रेस ट्रेन होगी तो रुकेगी भी नहीं इन सब जगहों पर, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, कोई बड़ा स्टेशन होता जरूर आपको बताया जाता। किस उच्च न्यायालय ने मदरसा शिक्षा अधिनियम को रद्द कर दिया? किस हाई कोर्ट ने किया मदरसा शिक्षा अधिनियम, इसको रद्द करने की घोषणा की है दोस्तों किसने? इलाहाबाद हाई कोर्ट ने।
लेकिन आगे चलकर सुप्रीम कोर्ट ने इस पर, इसके डिसीजन पर रोक लगा दी। मतलब इन्होंने मदरसा शिक्षा अधिनियम को रद्द किया। मदरसा शिक्षा अधिनियम के तहत क्या होता था कि जो मुस्लिम कम्युनिटी के स्टूडेंट होते थे वो मदरसा में जो पढ़ते थे। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि आप लोग जो है ठीक तरीके से शिक्षा नहीं प्रोवाइड कर रहे हो, बहुत सारी चीजें हो रही है, उस स्टैंडर्ड पर बच्चे तैयार होकर नहीं निकल रहे हैं जो स्टैंडर्ड उनको चाहिए होता है, है ना, मतलब कि आगे आकर कॉम्पिटिटिव के लिए, तो आगे आकर उनको काफी ज्यादा संघर्ष करना पड़ जाता है क्योंकि वो बाकी लीग से बच्चों से पीछे रह जाते हैं। तो इसीलिए आपको आ, बाकी वाले बोर्ड में शामिल करा जाएगा। तो ऐसे में इन्होंने इस पर, इस शिक्षा अधिनियम को ही रोक दिया, मतलब इस मदरसा शिक्षा अधिनियम के बोर्ड को ही रद्द कर दिया था हाई कोर्ट ने, ठीक है, इलाहाबाद हाई कोर्ट की बात थी। फिर सुप्रीम कोर्ट में गया मामला, सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, इस डिसीजन पर स्टे लगा दिया। अब ये अगला क्वेश्चन यही है हमारा मदरसा को लेकर के नहीं है यहाँ पर, चलो ठीक है, चलो ठीक है, इसी में बता दे रहा हूँ। सुप्रीम कोर्ट की रोक लग गई है, ये भी ध्यान रखना, सुप्रीम कोर्ट की की रोक लगा दी गई है, रोक, ठीक है ना, लग गई है, तो ये भी ध्यान रखना, ये अपडेटेड न्यूज है और ये तो इसका न्यूज बना ही था मदरसा शिक्षा अधिनियम का, दोनों ही पॉइंट मैंने बता दिया क्योंकि ये चर्चे में था तो क्वेश्चन बनेगा जरूर। अब रोक लगा दी है, इसके पीछे सुप्रीम कोर्ट ने तर्क दिया, भाई लगभग पांच से छह लाख ऐसे स्टूडेंट हैं जो इसमें पढ़ रहे हैं, तो उनका इस साल का, इस सीजन का पूरा पूरा सेशन खराब हो जाएगा, तो ऐसे में अभी के लिए ये फिलहाल स्टे है। हाल ही में किस राज्य के पंद्रह उत्पादों को जीआई टैग प्रमाणित उत्पादों की सूची से जोड़ा गया? देखिए जीआई टैग यूपी के स्पेशल जीआई टैग जो है ना, यूपी के जीआई टैग, इसको मैं यहाँ पर करंट अफेयर में नहीं बताऊंगा क्योंकि यूपी के बहुत सारे जीआई टैग हैं, सबसे ज्यादा यूपी में जो है सर्वाधिक सर्वाधिक जीआई टैग वाला राज्य बन चुका है, वाला राज्य बन चुका है उत्तर प्रदेश। 75 के आसपास में इसके जीआई टैग हो चुके हैं उत्तर प्रदेश के केवल, है ना, तो इसलिए ये 75 तो यहाँ पर बताया नहीं जा सकता। अभी 15 और प्रोडक्ट को जीआई टैग दिए गए हैं उत्तर प्रदेश के, इसको ध्यान रखिएगा। इसको स्टैटिक में मैं आपको कोर्स में कवर कराया हुआ हूँ और नहीं होगा होगा तो फिर करा दूंगा अभी हाल फिलहाल में, ठीक है ना। वैसे तो मुझे लग रहा है मैंने कराया हुआ है इसको, ठीक है, यूपी स्पेशल का। चलिए, अच्छा एक और जरूरी बात, यूपी स्पेशल gk का जो लोग बैच लेना चाहते हैं तो वो लोग उसे ले सकते हैं। अब कल से नया अपडेट आ जाएगा मोबाइल का, मोबाइल ऐप का, तो उस नए अपडेट के थ्रू फिर आप अच्छे से पेमेंट वगैरह कर पाओगे। कुछ पेमेंट में इशू आ रहा था पिछले कुछ दिनों से, तो इसलिए नया अपडेट जब आ जाएगा, नया अपडेट कर लोगे तो फिर आप वहां से बैच परचेज कर सकोगे, ठीक है। यूपी gk का स्पेशल बैच अवेलेबल है आपके लिए। चलिए, हाल ही में कहाँ के तिरंगा बर्फी और धलुआ मूर्ति धातु कास्टिंग शिल्प को जीआई टैग दिया गया? तिरंगा बर्फी और धलुआ मूर्ति धातु ये कहाँ का है जिसको जीआई टैग दिया गया? तो देखिए, अभी अयोध्या के बारे में मैंने आपको बताया था, अयोध्या में हनुमानगढ़ी के, हनुमानगढ़ी के हनुमानगढ़ी, कल वाली वीडियो देखे होगे तो जरूर याद होगा, हनुमानगढ़ी के बेसन के लड्डू को मिला था जीआई टैग। बेसन का लड्डू खाए हो ना, ठीक है, अयोध्या हनुमानगढ़ी के बेसन के लड्डू को जीआई टैग मिला था। यहाँ तिरंगा बर्फी और धलुआ मूर्ति धातु की बात की जा रही है, ये फेमस है दोस्तों वाराणसी में, ठीक है ना, वाराणसी में। अब देखिए जीआई टैग में पूरे भारत में सभी राज्यों में सबसे ज्यादा जीआई टैग वाला राज्य उत्तर प्रदेश है। अब उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में सबसे ज्यादा जीआई टैग प्राप्त करने वाला जिला जो है वो है वाराणसी। ध्यान रखिएगा, जैसे उत्तर प्रदेश में कुल, उत्तर प्रदेश में कुल, प्रदेश में कुल 75 जीआई टैग हैं, ठीक है ना, ये कंफर्म है, 75 जीआई टैग हैं। अब इसमें उत्तर प्रदेश से केवल वाराणसी में, केवल वाराणसी से सबसे ज्यादा, वाराणसी से सर्वाधिक, वाराणसी में सर्वाधिक 30 जीआई टैग हैं, ठीक है, वाराणसी में अकेले 30 जीआई टैग है। अब उत्तर प्रदेश में ये जो 75 जीआई टैग प्रोडक्ट हैं, ठीक है ना, ये जो 75 है, इसमें दोस्तों 58 जो हैं ये हस्तशिल्प हैं, हैंडलूम्स हैं, ठीक है ना, हैंडीक्राफ्ट कह सकते हो। अट्ठावन जो है ये हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट हैं, हस्तशिल्प है, हस्तशिल्प प्रोडक्ट हैं। और, और बाकी के बचे कितने बच रहे हैं आपके, 15 2 17, ये 17 जो हैं ये आपके कृषि उत्पाद है, ठीक है ना, ये आपके कृषि उत्पाद हैं 17। तो ये भी ध्यान रखना, अगर बहुत डीप में जाकर के पूछेगा तो ये पूछेगा कि बताइए उत्तर प्रदेश में कितने हस्तशिल्प प्रोडक्ट को जीआई टैग मिला हुआ है। वहीं पर गलती कर जाएंगे कुछ लोग, उत्तर प्रदेश में टोटल 75 लगा देंगे, लेकिन हस्तशिल्प 58 और 17 जो है कृषि प्रोडक्ट है जिसको जीआई टैग मिला है। उत्तर प्रदेश में किस जिले में सबसे ज्यादा जीआई टैग वाले प्रोडक्ट हैं, तो वाराणसी आप बताइएगा 30, ठीक है ना, याद रहेगा। चलिए अगला, इस लेवल के क्वेश्चन कहीं आपको देखने को नहीं मिलने वाले हैं। वन एंड ओनली प्लेटफॉर्म है जहां पर इतने अच्छे लेवल के क्वेश्चंस हैं, हर प्रकार के आपको एक्सप्लेनेशन दिया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य के मदरसा कानून के खिलाफ आदेश पर रोक लगाई है? तो मदरसा देखिए अभी एक क्वेश्चन पर मैंने डिस्कशन किया है, अभी उत्तर प्रदेश के कहाँ गया, उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद हाई कोर्ट का मदरसा जो वो लाया था, इलाहाबाद हाई कोर्ट, हाई कोर्ट, ठीक है ना, तो इसके नियम पर रोक लगा दी है किसने, स्टे लगा दिया है किसने, सुप्रीम कोर्ट ने, ठीक है। चलिए अगला, अभी एक और ऐसे बीच में नाम आया था ना, कांवड़ यात्रियों के जो यात्रा वाले जो रूट था, उस रूट पर जो दुकानें थी खाने पीने की दुकानें, उस पर नेम प्लेट लगाना अनिवार्य किया था उत्तर प्रदेश सरकार ने, तो उस पर भी रोक लगा दिया सुप्रीम कोर्ट ने। तो ये भी अपडेट जान लीजिए, इसको मैंने क्वेश्चन में नहीं लिया, लेकिन आप पूछा भी नहीं जाएगा, बस जस्ट इन्फॉर्मेशन जानिए। वित्तीय वर्ष 2024 में राज्य ट्रांसमिशन कंपनी द्वारा ट्रांसमिशन लाइन जोड़ने के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? राज्य ट्रांसमिशन लाइन कौन सी राज्य की ट्रांसमिशन कंपनी है जो सबसे ज्यादा लगाई हुई है? तो आप बताओगे UPPCL, UPPCL Uttar Pradesh power corporation limited, ठीक है ना, उत्तर प्रदेश पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड जो है ये बहुत ही बेगैरत कंपनी है, हम लोग काफी झेले हैं इससे, लेकिन ठीक है, फिलहाल यूपीपीसीएल जो है <coughs> काम अच्छा की है <coughs> अन्य राज्यों के मुकाबले में, ठीक है। उत्तर प्रदेश टॉप पर रहा है ट्रांसमिशन लाइन के जोड़ने के मामले में। उत्तर प्रदेश में ट्रांसमिशन लाइन सबसे ज्यादा जुड़ी है। दूसरे पर कौन है? गुजरात। दूसरे पर गुजरात है। अगला, किस आईआईटी संस्थान ने उड़ान कार्यक्रम शुरू किया? किस आईआईटी संस्थान ने उड़ान कार्यक्रम शुरू किया है? तो उत्तर प्रदेश में आईआईटी संस्थान कौन सा है इकलौता? तो आप बताओगे कानपुर। आईआईटी कानपुर ने उड़ान कार्यक्रम शुरू किया है। उड़ान क्या है, ये किसके लिए अगर पूछा जाएगा, किस उद्देश्य के लिए, तो उद्देश्य बताइएगा, उद्देश्य बताइएगा ड्रोन स्टार्टअप के लिए, ड्रोन स्टार्टअप के लिए, ठीक है ना, ड्रोन स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए। तो आईआईटी कानपुर के रिसर्चर्स वगैरह जो होंगे ड्रोन में कुछ नए अपडेट्स करेंगे और ड्रोन स्टार्टअप को जिससे बढ़ावा मिलेगा, ड्रोन स्टार्टअप्स की मदद करेंगे। तो आईआईटी कानपुर उड़ान जो है कार्यक्रम शुरू किया हुआ है। 2025 से 2029 तक मोटो जीपी इंडिया का आयोजन कहाँ किया जाएगा? ये मैं कई बार आपको डेली करंट अफेयर में और वैसे भी चिल्ला चिल्ला करके बताया हुआ हूँ कि भैया मोटो जीपी वाला पूरा ठेका ले लिया योगी जी ने। मोटो जीपी, मोटो जीपी रेस जो होगी ये भैया कहाँ होगी? बुद्धा इंटरनेशनल सर्किट में, बुद्ध, बुद्धा इंटरनेशनल सर्किट में, इंटरनेशनल सर्किट में, ठीक है। ये कहाँ पर है? नोएडा में है, नोएडा में है, जिसे हम लोग कहते हैं गौतम बुद्ध नगर, गौतम बुद्ध नगर, ठीक है। याद कैसे रखोगे? बुद्धा इंटरनेशनल सर्किट गौतम बुद्ध नगर में है, नोएडा में इंटरनेशनल सर्किट, ठीक है। यहाँ पर मोटो जीपी रेस होगी, मोटो जीपी रेस बाइक वाली, ठीक है ना, तो मोटर बाइक वाली रेस है। कब से कब तक होगी? 2025 से 2029 तक। ये डील हो गई है, ये डील हो गई है भैया फाइनल। इससे पहली वाली जो रेस हुई थी ना वो भी यहीं पर हुई थी, 2024 वाली भी यहीं पर हुई थी इसी में, और बेहतरीन आयोजन हुआ। तो फिर ये डील पूरा 2005, अ, मतलब 5 साल के लिए आगे बा-, अ, उत्तर प्रदेश को ही मिल गया, नोएडा को ही मिल गया, इसी बुद्धा इंटरनेशनल सर्किट में आयोजित होगा। एक और क्वेश्चन अभी नया अपडेटेड बना हुआ है, क्यों चर्चे में आया था जब मैं इसको डेली करंट अफेयर बताया था, क्योंकि शिखर धवन को, क्योंकि शिखर धवन को बनाया गया इसका ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है ना। इसका बनाता हूँ ये मोटो जीपी रेस का यहाँ पर, तो इसका ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाया गया? ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया दोस्तों शिखर धवन को, शिखर धवन को, क्रिकेटर है ना शिखर धवन। चलिए आगे, हाल ही में किस वन्यजीव अभ्यारण्य को उत्तर प्रदेश का पांचवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया? बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
बताओ पांचवां टाइगर रिजर्व किसे घोषित किया गया है? तो आप बताइएगा सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य को। उत्तर प्रदेश के सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य को उत्तर प्रदेश का पांचवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। उत्तर प्रदेश में अब हो गए हैं पांच टाइगर रिजर्व। तो चलो भैया पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा सब बताओ। पहला वाला आप आप ले लो, लखीमपुर खीरी में स्थित है दुधवा नेशनल पार्क। एक बात ध्यान रखना, उत्तर प्रदेश में केवल और केवल एक नेशनल पार्क है, ठीक है। सबसे ज्यादा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में, सबसे ज्यादा टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश में, सबसे ज्यादा टाइगर मध्य प्रदेश में, सबसे ज्यादा चीता मध्य प्रदेश में, ठीक है। चीता तो मतलब इकलौता वही मध्य प्रदेश में ही है, लेकिन उत्तर प्रदेश में केवल एक नेशनल पार्क और नाम क्या है उसका? दुधवा नेशनल पार्क। क्या नाम है? Dudhwa national park, Dudhwa national park, ठीक है। यहाँ पर आप ब्रैकेट में लिख सकते हो इकलौता, ठीक है ना, इकलौता, इकलौता नेशनल पार्क है। कहाँ पर है तो आप बताइएगा लखीमपुर खीरी में है, लखीमपुर खीरी में है, ठीक है। चलिए दूसरा आ जाओ, दुधवा नेशनल पार्क में जो है यहीं पर दुधवा टाइगर रिजर्व भी है। मैंने आपको एक चीज समझाया था, जो लोग नए बच्चे होंगे देखो समझ लो कि जैसे ये हुआ है नेशनल पार्क, ठीक है, खूब बड़ा सा नेशनल पार्क, इसमें पेड़ पौधे, पशु पक्षी, जीव जंतु, जानवर, जंग, जंगली सब रहते हैं, ठीक है ना। इस नेशनल पार्क में मान लो कोई एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर जहां पर शेर लोग रहते हैं या टाइगर लोग रहते हैं, तो टाइगर लोग हैं तो भाई उस एरिया में जाना नहीं है, तो वो टाइगर को संरक्षित करने का एक क्षेत्र घोषित कर दिया गया, तो उसे कहा गया टाइगर का या कहें कि बाघ का संरक्षण क्षेत्र, यानी टाइगर का रिजर्व क्षेत्र। तो ये हो गया टाइगर रिजर्व। तो एक नेशनल पार्क के अंतर्गत टाइगर रिजर्व हो सकता है, ठीक है। अब उसी में बीच में मान लो कहीं वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हो गई, जहां वाइल्ड लाइफ की सेंचुरीज की बात की जा रही हो तो वो हो सकता है। तो एक नेशनल पार्क के अंतर्गत वो भी हो सकता है, ठीक है। रीजनिंग वाला क्वेश्चन पढ़ते हो नहीं है, सभी ईंटें किताब हैं, सभी <laughs> किताबें ईंटें वगैरह वगैरह, वैसे ही। तो इसको देखकर कंफ्यूज मत होना, यहाँ दुधवा नेशनल पार्क लिखा हूँ तो इसको दुधवा टाइगर रिजर्व भी लिखा रहेगा, तब भी आप परेशान मत होना, नहीं तो कहो कि दुधवा नेशनल पार्क सुने थे, इसको दुधवा टाइगर रिजर्व कैसे बोल रहे हो सर, है ना। ये छोटी छोटी मगर मोटी बातें हैं। Pilibhit tiger reserve, Pilibhit tiger reserve. अब कुछ लोग फिर अब कहेंगे कि सर अभी आपने बताया केवल एक नेशनल पार्क है, लेकिन टाइगर रिजर्व पांच गिनाए जा रहे हो, तो फिर अगेन वाली वही वाली बात आ जाओ। टाइगर रिजर्व तो एक हो सकता है छोटा सा, लेकिन नेशनल पार्क तो बड़ा वाला होता है ना, तो नेशनल पार्क के अंतर्गत टाइगर रिजर्व होता है, टाइगर रिजर्व के अंतर्गत नेशनल पार्क नहीं होता है, है ना। तो नेशनल पार्क एक ही है उत्तर प्रदेश में, टाइगर रिजर्व पांच है, ठीक है। तो पीलीभीत टाइगर रिजर्व हो गया, दुधवा नेशनल पार्क हो गया, या दुधवा टाइगर रिजर्व कह सकते हो। इसके अलावा ये Amangarh, Amangarh tiger reserve, Amangarh tiger reserve हो गया। चौथा है Ranipur tiger reserve, Ranipur tiger reserve. और पांचवा जो है ये है सुहेलवा, सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य भी है, वहीं पर टाइगर रिजर्व है, ठीक है। तो ये पांच हो गया। अब ध्यान रहे, पूछा जा सकता है आपसे एक क्वेश्चन कि बताओ सुहेलवा टाइगर रिजर्व जो है ये किन किन जिलों में बनेगा। तो याद रखना किन जिलों में, उत्तर प्रदेश के किन जिलों में ये स्थित है। तो सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये इसी में जो सुहेलवा टाइगर रिजर्व है, ये सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य का जो क्षेत्र है वो कहाँ कहाँ फैला है, तो आप बताओगे कहाँ कहाँ, बलरामपुर, बलरामपुर, श्रावस्ती और गोंडा, ठीक है ना। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जब, तो उसमें एक ऑप्शन एक जिला कोई और दे देगा और पूछेगा निम्न में से सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य का क्षेत्र नहीं आता है किस जिले में, तो आप बता देना, ठीक है ना। बलरामपुर, श्रावस्ती, गोंडा को छोड़कर बाकी का कोई भी जिला होगा। हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार मंगल ग्रह के गड्ढों के नाम किस राज्य के शहरों के नाम पर रखे गए हैं? तो मंगल ग्रह पर दो गड्ढे खोजे गए हैं और गड्ढों के नाम यूपी और बिहार के दो जगहों के नाम पे रखे गए हैं। तो उत्तर प्रदेश और बिहार आप लगा देना आंसर। मंगल ग्रह में तीन गड्ढे बेसिकली खोले गए हैं, खोजे गए हैं, तीन गड्ढों के नामकरण किए गए हैं, तीन गड्ढों के नामकरण किए गए हैं, लेकिन एक गड्ढे का नाम एक साइंटिस्ट के नाम पर रखा गया है, नाम रखे गए हैं। पहला जो है ये है लाल क्रेटर, अच्छा गड्ढा को क्रेटर कहते हैं ना, लाल क्रेटर। दूसरा है मुरसन क्रेटर, मुरसन क्रेटर ये यूपी से है। और तीसरा जो है हिलसा क्रेटर है, हिलसा क्रेटर, और ये है बिहार से, ठीक है, तो बिहार से। लाल क्रेटर जो है ये एक साइंटिस्ट के नाम पर रखा गया है, प्रोफेसर देवेंद्र लाल के नाम पर, देवेंद्र लाल, प्रोफेसर देवेंद्र लाल के नाम पर रखा गया है, ठीक है ना, लाल क्रेटर। तो ये तीन क्रेटर के नाम रखा गया है, याद रखना इसको। हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार किस राज्य में विश्व का पहला एशियाई किंग वल्चर प्रजनन केंद्र स्थापित किया जाएगा? ध्यान रखना, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाएगा आपसे। उत्तर प्रदेश के महाराजगंज जिले में, उत्तर प्रदेश के महाराजगंज जिले में, गंज जिले में ये ये एशियाई किंग वल्चर प्रजनन केंद्र, या आपसे पूछा जा सकता है एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण, एशियाई एशियाई गिद्ध संरक्षण, ठीक है, गिद्ध संरक्षण और प्रजनन केंद्र कहाँ खुला है? तो गिद्ध है, वल्चर मतलब गिद्ध होता है, है ना। तो इसको ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बना हुआ है ऑलरेडी और आगे भी बनेगा, ठीक है ना, ये बन चुका है। गिद्ध जो है ये पूरी दुनिया में बहुत कम मात्रा में पाए जाते हैं। 2007 में 2007 में IUCN की की रेड लिस्ट में इसे डाला गया था, रेड लिस्ट में। रेड लिस्ट मतलब बिल्कुल विलुप्त प्रजाति, बहुत ज़्यादा खतरे वाली प्रजाति कि अब ये विलुप्त होने की कगार पर है। तो आईयूसीएन की रेड लिस्ट में 2007 में डाला गया था। सीएससी रिपोर्ट के अनुसार संपीड़ित बायोगैस उत्पादन में कौन सा राज्य शीर्ष है, शीर्ष पर है? संपीड़ित बायोगैस यानी कंप्रेस्ड बायोगैस, कंप्रेस्ड बायोगैस जो है इसके उत्पादन में टॉप पर उत्तर प्रदेश है। एक होता है सीएनजी, सीएनजी जो आप गाड़ी वगैरह देखते हो, सीएनजी से चलने वाली गाड़ियां होती हैं, ऑटो होते हैं, तो ये कंप्रेस्ड नेचुरल गैस है, ठीक है ना। इसमें एन का मतलब हुआ नेचुरल गैस, प्राकृतिक गैस, और यहाँ पर बी का मतलब हुआ बायोगैस, ठीक है ना। तो कंप्रेस्ड बायोगैस के उत्पादन में बात की जा रही है, सी फॉर कंप्रेस्ड होता है, याद रखना। आगे उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने कहां पर मंदिरों का संग्रहालय बनाने के लिए टाटा सन्स के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? मंदिरों का संग्रहालय, ये पहला होगा शायद, मंदिरों का संग्रहालय, museum of temples, museums of temple, ठीक है। ये कहां पर होगा स्थापित? अयोध्या में, अयोध्या में। और कौन बनाएगा? टाटा सन्स, टाटा ग्रुप को जिम्मेदारी दी गई है। तो उत्तर प्रदेश के अयोध्या जिले में बनाया जा रहा है, बनाया जाएगा मतलब ये <clears throat> मंदिरों का संग्रहालय। इसके लिए 650 करोड़ के आसपास में हुई है डील, 650 करोड़ की लागत पर बनाया जाएगा। किस जिले में उत्तर प्रदेश आम महोत्सव मनाया गया जिसके तहत 15 टन आम जापान भेजे गए? तो उत्तर प्रदेश में देखो आम महोत्सव पूछा जाएगा तो आप बता देना लखनऊ, ठीक है। ओडीओपी योजना आप सुने हो ना, ओडीओपी, देखो ODOP one district one product योजना जो है काफी पुराने समय से ये उत्तर प्रदेश में चल रही है, है ना। तो ओडीओपी योजना के तहत वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट को बढ़ावा दिया जाता है। ऐसे मैंने आपको चार प्रमुख फेस्टिवल बताए थे, केला महोत्सव बताया था, केला महोत्सव, ठीक है, कुशीनगर में केला महोत्सव, कुशीनगर केला महोत्सव, आम महोत्सव लखनऊ, लखनऊ का मलिहाबाद जो है बहुत फेमस है। एक बार मैंने देखा था क्वेश्चन यूपी स्पेशल में कि उत-, बताइए उत्तर प्रदेश में कौन सी जगह पर निम्न में से कौन सा जो ज-, स्थान है आम के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, प्रसिद्ध है, तो याद रखना मलिहाबाद, मलिहाबाद लखनऊ, ठीक है ना। ये दोस्त याद रखना बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन एकदम टॉप लेवल के, इसके बाहर से नहीं आएगा, इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला, है ना। चलिए अब आम महोत्सव हो गया। इसके अलावा, इसके अलावा और क्या बताया था मैंने, केला महोत्सव कुशीनगर आम, और काला नमक चावल महोत्सव जो है, काला नमक चावल महोत्सव जो है ये या-, याद रखना सिद्धार्थ, सिद्धार्थ नगर, ठीक है, उत्तर प्रदेश का एक जिला ये भी है, यहाँ पर मनाया जाता है। अगला, जुलाई 2024 में टाटा पावर ने किस राज्य में घर घर सोलर टाटा पावर के संग अभियान शुरू किया? तो उत्तर प्रदेश सरकार टाटा को मतलब काफी अच्छे तरीके से डील दे रही है, खूब धकाधक। यहाँ पर उत्तर प्रदेश में ये घर घर सोलर टाटा पावर के संग अभियान शुरू करके उत्तर प्रदेश और भारत सरकार की योजनाओं को अग्रसित करेंगे। Tata power, Tata power Tata sons की एक यूनिट है। अब उत्तर प्रदेश छोड़ो, भारत सरकार की दो योजनाएं मैं आपको बताता हूँ। एक पीएम सूर्य घर योजना, ठीक है, सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना, एक प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना। दो योजनाएं बताई थी अभी, जो 15 अगस्त के भाषण में पीएम मोदी ने घोषणा किया था, पिछली बार के बजट में भी आया था। तो सूर्योदय योजना और सूर्य घर योजना, इसके तहत क्या होगा, एक योजना के तहत तो 300 यूनिट तक का बिजली मुफ्त किया जाएगा। एक योजना के तहत एक, एक करोड़ लोगों को roof top solar provide panel provide किया जाएंगे, जिसमें 40% सब्सिडी सरकार देगी, केंद्र सरकार देगी, ठीक है। तो ये दोनों केंद्र सरकार की योजनाएं हैं। उत्तर प्रदेश सरकार ने किस देश की सीमा पर मित्र वन स्थापित करने की घोषणा की है? अब बताओ, बहुत इजी क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश, लेकिन फिर भी गलत करके आएंगे कुछ लोग। उत्तर प्रदेश सरकार के किस देश की सीमा पर, अब उत्तर प्रदेश सरकार है, उत्तर प्रदेश राज्य किस देश से सीमा लगाता है? किस देश से लगाता है भाई? सीमा कहाँ से आई थी? सीमा नेपाल से तो आई थी यार। तो सीमा नेपाल से आई थी और नेपाल से ही सीमा लगाता है भारत, ठीक है, नेपाल, ओ सॉरी उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश की सीमा पर मित्र वन स्थापित किए जाएंगे। इसमें हालांकि वो सीमा से कोई संबंध नहीं है, यहाँ पर इस क्वेश्चन का मतलब मित्र वन से है, पेड़ पौधों से है, ठीक है ना। मित्र वन स्थापित किए जाएंगे यहाँ पेड़ पौधे लगाने के लिए, वृक्षारोपण के लिए। अभी आपने देखा कि उत्तर प्रदेश सरकार ने 36 करोड़ पौधे लगाकर, करोड़ पौधे पौधे एक दिन में लगाकर, ये भी एक क्वेश्चन है याद रखना, दिन में लगाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश सरकार ने हाथरस भगदड़ के लिए किसकी अध्यक्षता में 3 सदस्यीय न्यायिक आयोग का गठन किया? आपने देखा था अभी 2 जुलाई को हाथरस जिले में भगदड़ हुई थी और एक सौ एक, एक सौ तेईस से ज्यादा लोगों की मृत्यु हो गई थी। तो इसमें इसके न्यायिक जांच के लिए अभी 3 सदस्यीय एक आयोग का गठन किया गया और इस आयोग की अध्यक्षता कौन कर रहे थे? ब्रजेश कुमार श्रीवास्तव। ब्रजेश कुमार श्रीवास्तव की अध्यक्षता। देखो, जो भी कमेटी बनती है, जो कमीशन बनता है, उसमें जो अध्यक्ष रहता है उसी के नाम पर कमीशन का नाम रख दिया जाता है। आप सुने होंगे बलवंत राय मेहता समिति, तो इसका मतलब आपसे पूछा जाएगा बलवंत राय मेहता समिति का की अध्यक्षता कौन कर रहा था, तो अध्यक्ष बलवंत राय थे। विजय केलकर समिति, विजय केलकर अध्यक्ष। ऐसे ही मतलब रंगनाथन समिति, रंगनाथन अध्यक्ष। कुछ भी जो भी समिति होगी, जो अध्यक्ष होगा उसी के नाम पर उस समिति का नाम रखा जाता है। तो यहाँ ये आयोग जो है ये जांच वगैरह करने के लिए था, ठीक है।
अगला, हाल ही में जारी एक नई रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश में सारस क्रेन की आबादी बढ़कर कितनी हो गई है? सारस, सारस दोस्तों, सारस जो है ये उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है, उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है, राजकीय पक्षी है, है ना। और सबसे ज्यादा सर्वाधिक उत्तर प्रदेश में पाए भी जाते हैं, सर्वाधिक उत्तर प्रदेश में पाए भी जाते हैं सारस या क्रोंच, सारस क्रेन जो भी कहो। अभी यहाँ पर एक नई रिपोर्ट जारी हुई है इसकी गणना की, और इसमें बता दिया गया है कि अब आबादी बढ़कर हो गई है 19,918, 2024 में जो रिपोर्ट आई है उसके अनुसार। याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट ये भी है क्योंकि राजकीय पक्षी है भाई। चलो अगला, हाल ही में कहां पर एशिया की पहली स्वास्थ्य अनुसंधान प्री क्लिनिकल नेटवर्क सुविधा का उद्घाटन किया गया? तो एशिया की पहली, भाई भारत में नहीं पूरे एशिया में पहली बार स्वास्थ्य अनुसंधान प्री क्लिनिकल नेटवर्क सुविधा स्थापित की गई है। ये छोटे पशु पक्षियों के लिए, छोटे छोटे जीवों के लिए, छोटे जीव जंतुओं के लिए, जंतुओं के लिए है, जैसे जैसे मेढक हो गया, खरगोश हो गया, ठीक है ना, छोटे जीव जंतुओं के लिए ये है, उनके लिए क्लिनिकल सुविधा है, तो ये प्रोवाइड करेगी। फरीदाबाद में ये स्थापित की गई है, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगेन मैं आपको रिमाइंड करा दूं, यूपी gk का स्पेशल जो बैच लेना है जिनको, जिसमें यूपी का पूरा इतिहास, यूपी का स्टैटिक gk, पूरा मैप वाइज जिले, जोन कौन कौन से हैं, मंडल कैसे हैं, मैप में कैसे याद रखना है, कितने बॉर्डर एरिया के जिले हैं वगैरह वगैरह सब आपको पढ़ाया गया है। तो अगर आप जिनको बैच लेना है वो व्हाट्सएप करें। व्हाट्सएप आपको किस पर करना है, नंबर मैं लिख देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर लिख देता हूँ seven two three five nine three nine four six seven. बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट पर आपको ये बैच मिल जाएगा। फटाफट से दस दिन के अंदर पूरा तैयार कर डालिए। और mjt education के टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, क्योंकि टेलीग्राम पर आपको इस वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। Thank you so much for watching. कोई भी चीज छूट रहा होगा तो मैं आपको कोई एक सेशन और ला करके कवर करा दूंगा। जैसे मुझे ध्यान आ रहा है यूपी का बजट छूट रहा है, है ना, तो यूपी का बजट जो है अलग से मैं आपको दे दूंगा और उसमें आपका कवर हो जाएगा, क्योंकि वहां से क्वेश्चन बनना रहता है भाई। ये सब जो है प्रमुख मुद्दे हैं, यहाँ से क्वेश्चन तो बनते ही हैं। तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कीजिए और आप बैच अगर लेना है तो वो लीजिए, और बाकी यूपी का बजट जो है आपके लिए उधार रहा वो मैं लेकर आऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।